Hello students, we are live now. Welcome to SIS Online Classes. I am Ankit Bhatt and I am going to <coughs> discuss chapter number 13 Motion and Time. Okay, uh, students, आज कुछ न्यूमेरिकल्स डिस्कस करने थे हम्म, और मैंने कहा था आज क्लास में डिस्कस करेंगे। ओके, सो देखिए बहुत इजी से न्यूमेरिकल्स हैं, आप देख लीजिए। जैसे a boy cycles down from his house to his schools. ये उसका हाउस है, सपोज that house से स्कूल के लिए निकल रहा है और ये इसका स्कूल है, सपोज that, ठीक है। और उसकी स्पीड जो है वो 24 किलोमीटर पर आवर की है and reaches school in 20 minutes. और स्कूल जो है वो कितने टाइम में पहुंचा जा रहा है, 20 मिनट्स में। Okay, how far his, how far is the school from his house, उसके स्कूल से घर कितने दूर है, ठीक है। मीन्स डिस्टेंस आपको फाइंड करनी, क्वेश्चन मार्क है, ठीक है। सो देखिए स्पीड हमको दी गई है 24 kilometre per hour and time हमको गिवन है 20 मिनट्स। सो देखिए 20 मिनट्स को हम ओवर में कन्वर्ट करें क्योंकि स्पीड जो है, स्पीड हमको किलोमीटर पर आवर, टाइम किससे वो हो रहा है डिक्टेट, ओवर से, तो हम टाइम को भी ओवर में कन्वर्ट करेंगे, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। तो 20 और 60 से डिवाइड कर देंगे, मिनट से किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ओवर में, ठीक है। जीरो जीरो कट कर लेंगे, वन बाई थ्री ओवर हमारा फाइंड हो जाएगा और हमको डी एफ फाइंड करना है। So distance is equals to speed into time, ठीक है। स्पीड, अ, हमारी है 24 एंड टाइम हमारा है वन बाई थ्री, कटिंग कर लेंगे, अ, सो 8 और डिस्टेंस किससे डिनोट हो रही थी, के एम किलोमीटर से, तो डिस्टेंस कितनी है school to home, 8 kilometre. Okay, so I think समझ में आ गया होगा। अब जैसे सेकंड वाला जो क्वेश्चन है, a cockroach covers a distance of 30 minute in 1.5 minutes. Okay, what is the speed of the cockroach, ठीक है। सो अब देखिए सेकंड, ये तो फर्स्ट क्वेश्चन हो गया और ये सेकंड। सो कॉकरोच की डिस्टेंस कितनी है, कितनी डिस्टेंस कवर कर रहा है, अ, 30 मीटर। ओके, कितने मिनट्स में, 1.5 मिनट्स में। ओके, तो देखिए स्पीड जो होती है वो दो ही तरीके से आपको बताई गई होगी, किलोमीटर पर आवर और दूसरी स्पीड होती है यूनिट मीटर पर सेकेंड। ओके, ये दो ही तरीके से स्पीड या तो किलोमीटर पर आवर से कंपेयर करके निकालेंगे या मीटर पर सेकेंड से। तो देखिए डिस्टेंस तो ऑलरेडी मीटर में है, टाइम को किसमें कन्वर्ट कर लें, मिनट से। अब डिस्टेंस मीटर में है तो टाइम किसमें कन्वर्ट करना होगा, सेकेंड में। ओके, तो सेकेंड में कन्वर्ट करेंगे, सो 1.5 और 60 का मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि मेजर यूनिट से माइनर यूनिट में कन्वर्ट कर रहे हैं, ठीक है। <clears throat> सो 1.5 का सिक्स, फिफ्टीन, अभी पॉइंट्स भूल जा रहे हैं, फिफ्टीन सिक्स ज़ा नाइन्टी और एक ज़ीरो और ये fifteen zero zero and fifteen six ज़ा नाइन्टी। ओके, और अब एक ज़ीरो पॉइंट काउंट कर लेंगे बिफोर वन डिजिट, बैक से वन डिजिट काउंट करके 90 आपका सेकेंड्स में कन्वर्ट हो जाएगा टाइम। और स्पीड आपको फाइंड करनी कॉकरोच की। तो speed of cockroach is, speed is equals to distance upon time. Okay, distance cover कर रहा है 30 मीटर और कितने टाइम्स में, 30 सेकेंड्स में। ओके, तो जीरो जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, थ्री वन ज़ा थ्री थ्री ज़ा, so one by three metre पर सेकेंड। और जब वन बाई थ्री को देखिए पॉइंट्स में आ, निकालेंगे, वन का डिवाइड कर, थ्री से डिवाइड करके वन में, तो जीरो पॉइंट करके ज़ीरो लगाएँगे, थ्री टाइम्स जाएगा, फिर वन आ जाएगा, पॉइंट लगाई ज़ीरो, तो ये देखिए थ्री थ्री रिपीट होता रहेगा। तो बस दो डिजिट तक निकाल लीजिए, approx zero point three three metre per second. Okay, so one by three भी करेक्ट है और डेसिमल में ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री भी करेक्ट है। ओके, सो आई थिंक समझ में आ गया होगा। एक ये जो थर्ड वाला जो है आपका वो आप एक बार ट्राई करेंगे, नेक्स्ट क्लास में डिस्कस कर लेंगे। ओके, एक बार आप ट्राई ज़रूर करेंगे। अब आते हैं अपने टॉपिक में, measurement of time. <clears throat> Okay, time को आप मेजरमेंट करना। Time is very important in our day day to day life. Okay, for example if you do not reach your school on time then you may be punished. ठीक है, अगर हम टाइम से स्कूल नहीं जाएँगे तो हमको क्या मिलती है, पनिशमेंट मिलती है। Again in order to board a train you need to reach the railway station on time, otherwise you will miss the train. अगर हम रेलवे स्टेशन में अगर हमको ट्रेन में बैठना है और हम सही टाइम पे नहीं जाएँगे तो हमारी ट्रेन भी मिस हो जाएगी। ठीक है, इन एंशियंट टाइम्स, भाई उस टाइम पे तो वॉच चलती नहीं थी एंशियंट टाइम्स में, पुराने समय में, तो time was measured as the span between sunrise to sunset. Sunrise से सनसेट के सनसेट इस टाइप से टाइम को मेजर किया जाता था, काउंट किया जाता था। One full moon to new full moon, new full वन फुल मून से मून से न्यू मून तक काउंट किया जाता था, वन सीजन टू अनदर। अगर किसी ने ऋतिक रोशन की कौन सी पिक्चर आई थी, मोहनजोदारो, ठीक है, उसमें देखिए एक सूर, एक सूरज दस सूरज इस तरीके से बात करते हैं ना, तो इस टाइप से होता था। Such methods of measurement of time had many <clears throat> drawbacks. लेकिन इस टाइम के जो मेथड था टाइम का, इसमें कई सारे ड्रॉबैक्स भी थे। Since the time intervals were long, क्योंकि भाई जो समर्स में है और विंटर्स में सनराइज और सनसेट का टाइम अलग ही अलग अलग होता है, और वेदर के अकॉर्डिंग सनराइज और सनसेट का बहुत अलग अलग होता है। किसी दिन जो रेनी सीजन है उसमें बादल आ गए तो सनराइज और सनसेट हुआ ही नहीं, ठीक है। सो, ये जो ड्रॉबैक्स थे ये सफिशिएंट नहीं थे टाइम को मेजर करने के लिए। Intervals were long and they were not the same at all the places, और हर प्लेसेस पे ये सेम भी नहीं थे। And the intervals changed from one time to the other. One of the earliest device for measuring time was the sundial. Okay, ये देखिए सन डायल आपको दिख रहा होगा। But the, but a sun dial works only when the sun shines. लेकिन सन डायल्स भी कब वर्क करता था? जब सन शाइन हो, ठीक है। Earlier people also used candle clocks. ये देखिए कैंडल क्लॉक्स, ये तो वाटर क्लॉक्स है, कैंडल क्लॉक्स का यहाँ पर कहीं फिगर नहीं है। सैंड क्लॉक बना है, कैंडल क्लॉक नहीं है। सो कैंडल क्लॉक्स भी होती थी। Each candles burn for four hours, हर कैंडल फोर आवर्स इस टाइप से मेजर की जाती थी कि हर कैंडल फोर आवर्स में डिवाइड थी। And hour glass and sand glass, ठीक है, एक आवर ग्लास और सैंड ग्लास भी was use to tell times बनाया जाता था। इसमें एक क्या करते थे, बॉटम में एक होल कर देते थे और पानी धीमे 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 निकला करता था, ठीक है। Was use to tell time by mean of sand trickling through a narrow openings, ठीक है, जिसमें सैंड देखिए इस टाइप टाइप से सैंड फिल कर दी जाती थी और एक नैरो होल से ये एक साइड से दूसरे साइड आती थी और फिर जब ये इधर वाला साइड फुल हो जाता था तो फिर इसको इसको पलट के रख दिया जाता था। इस टाइप से काउंट किया जाता था time. Sand trickling through a narrow opening, a water clock measuring, measure time by allowing water to drop slowly from one marked containers to another. <clears throat> Okay, nowadays clocks, uh, and watches are the most common time measuring devices. Have you ever wondered how clocks and watches measure time? Let us to find the answer. तो इसका आंसर हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही रखते हैं और डेट डाल देते हैं इलेवन ट्वेल्व। और ये पार्ट आपका शायद कौन सा पार्ट होगा, ये part one, part two, part three, part four होगा। ये आपका पार्ट फोर है। So bye, take care.